Hello everyone, welcome back to this channel तो क्या miscarriage के बाद period start होने से पहले क्या आप conceive कर सकते हो क्यूंकि miscarriage के बाद जब starting में bleeding होती है उसके बाद आपके period धाई या तीन महिने या चार महिने के बाद आपको फिर से start होते है या हो सकता है आपको next month से ही start हो जाए अब बात ये होती है कि क्या mismcarriage के बाद period आने से पहले आप conceive कर सकते हो तो इसका answer है yes आप conceive कर सकते हो क्यूंकि pregnancy होने के लिए या conceive करने के लिए ovulation होने जरूरी है और ovulation आपको period से पहले होता है जैसे कि आपका इस month आपका cycle आने वदा है आप का उवलेशन होता है कि आपने दिलेशन रखा उस टाइम पे आपने कंसीव कर लिया तो हो सकता है कि जो आने वाला पीरेड है आने वाला साइकल वह मिस हो जाए और आप यह सोच के बैठो कि हाँ अभी miscarriage के बाद period दुबारा से start नहीं हुआ है तो मैं conceive कैसे कर सकती हूँ actual मैं ovulation हो गया है आपने conceive कर लिया है तो वो period miss हो गया है तो हो सकता है आपको इस टाम पर जो भी pregnancy symptoms दिखें उसको भी आप थोड़ा confuse कर जाओ या आप थोड़ा सको neglect कर दो कि miscarriage के बाद यह सब symptoms हो रहे हैं तो वैसे जो doctor recommend करते हैं कि miscarriage के बाद आपको 3 months का gap लेना चाहिए conceive करने के लिए अपनी body को आपको इतना time देना चाहिए internally heal होने के लिए emotionally आपको heal होने के लिए तीन महने के बाद ही आपको फिर से planning करनी चाहिए but yes अगर आपका miscarriage के बाद period अभी तक start नहीं हुआ है लेकिन आप conceive कर सकते हो क्यूंकि जब आप ovulate करते हो जब आपका ovulation होता है उसके 14th day पर आपको period आता है इसलिए कहा जाता है कि अगर आपको miscarriage के दो महने बाद भी period start नहीं होता है तब आपको doctor से consult कर लेना चाहिए और अगर आप relation में हो अगर आपको कुछ भी इससे symptoms लगते है नोजिया है वीकनेस है तो आपको pregnancy test भी कर लेना चाहिए और miscarriage के बाद ब्रेडिंग कितनी होती है period या कब से start होता है किस तरह का period होता है इसके लिए मैं already एक वीडियो कर चुकी हूँ आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा आए बटन पर इसका link मिल जाएगा और description box में भी इसका link दिया हुआ है So hope जो भी आपका doubt था वो मैंने clear किया है तो इस वीडियो को like कीजिए और जल्दी से नीचे अभी लाल बटन देबाईए और इस चैनल से जुड़ जाएए Thank you for watching